आगे चलते हैं। अब आगे शुरुआत करते हैं train के बारे में। इससे आपके प्री में एक से दो क्वेश्चन आता है, मेंस में भी एक से दो क्वेश्चन आता है, ध्यान रखते हैं। तो सबसे पहले लिखा है बेसिक कंसेप्ट ऑफ train. तो train के बेसिक कंसेप्ट के ऊपर यहाँ पर पॉइंट देखिए। सबसे पहला जो हम स्पीड वाला फॉर्मूला पढ़ते हैं तो मेरे भाई वो क्या होता है, तो आप यहाँ देखिए तो बोलेंगे सर डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। ये तो पूरा टाइम स्पीड डिस्टेंस में आपने पढ़ा है, ठीक है। और दूसरा मेरे भाई यहाँ रहता है difference between meeting and crossing, ये वाली पॉइंट भी इसके बारे में। जैसे सबसे पहला आप यहाँ पर देखो तो रिलेटिव स्पीड क्या होती है, तो रिलेटिव स्पीड के बारे में आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है। <clears throat> रिलेटिव स्पीड के बारे में क्या जानते हैं कि जब भी कोई भी दो लोग जिनके पास अपनी अपनी गति है, अगर वो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो उनकी स्पीड को हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। और जब भी दो लोग मेरे भाई विपरीत दिशा में अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं तो क्या करते हैं, प्लस करते हैं। मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में जाने के लिए अठारह बटे पाँच से गुना किया जाता है और किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में आने के लिए पाँच बटे अठारह से गुना किया जाता है, ठीक है। और इसके बाद हम आपको कुछ कुछ पॉइंट यहाँ बताना शुरू करेंगे, तो एकदम टाइप वाइज बताएंगे, ये सभी चीज़ों की आवश्यकता हमें नहीं है, ये सारा हम आपको कंसेप्ट क्लियर करा देंगे ऐसे ही। तो जैसे टाइप नंबर वन जो है मेरे भाई वो यहाँ पर ये है कि एक train किसी मैन को जो है प्लेटफॉर्म को या मैन को या किसी को भी क्रॉस कर रही है तो कैसे होगा। तो सबसे पहले जो है train के अंदर काफ़ी सारे टाइप बनते हैं, ठीक। और ये हम आपको एक एक टाइप से पहले अवगत कराते हैं कि train हमारा किस किस को क्रॉस करती है और जब हर केस में क्रॉस करती है तो क्या हमारा फंडामेंटल होता है। सबसे पहले train जो है किसी मैन को क्रॉस करेगी और ये मैन क्या होगा, तो ये मेरे भाई मैन जो है ये रुका हुआ रहेगा, स्टॉप रहेगा, शांत रहेगा, एक जगह पे रहेगा। तो आप इसे कह सकते हैं सर इसकी स्पीड कितनी होगी, तो या ये मतलब एक तरीके से स्टेशनरी होगा, ये मूव नहीं कर रहा होगा कहीं पर, जो है मैन ये बेचारा चुपचाप खड़ा होगा, ठीक है। या फिर मैन को क्रॉस कर सकती है, किसी पोल को क्रॉस कर सकती है, इस तरीके से करके। दूसरा मेरे भाई train जो है यहाँ पर वो क्रॉस करती है किसको, तो वो क्रॉस करती है किसी प्लेटफॉर्म को, ठीक है। या फिर मेरे भाई वो किसको क्रॉस करेगी, तो ब्रिज को क्रॉस करेगी, ठीक है। और तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या होता है कि एक train किसी दूसरे train को क्रॉस करेगी, ठीक है, जो मेरे भाई मूव कर रहा है। या फिर दोस्त यहाँ पर क्या हो जाएगा कि वो किसी मैन को क्रॉस करेगी जो क्या कर रहा है, तो मूव कर रहा है, मूविंग ऑब्जेक्ट को, ठीक है। ये हमारा तीन टाइप बनता है। अब ये तीनों टाइप में किस तरीके से सवाल हमारे बनते हैं, क्या हमारा फ्रेम होता है, वो थोड़ा तसल्ली से तरीके से समझिएगा। तो अगले 10 से 15 मिनट तक आप लोग जो है कमेंट करना बंद करिएगा और यहाँ जो हम पढ़ाएंगे उसके ऊपर फोकस करिएगा कि क्या है, ठीक है। यहाँ सारी बातों को मेरे समझने की कोशिश करिएगा। तो केस नंबर वन की बात करते हैं कि केस नंबर वन हमारा क्या है। तो केस नंबर वन ये है जब हमारा train जो है वो हमारी क्रॉस कर रही है और train हमारी किसको क्रॉस कर रही है, तो train क्रॉसेस और किसका मेरे भाई, तो train क्रॉसेस और यहाँ पर हो जाएगा मेरे भाई प्लेटफॉर्म, ठीक है। या train क्रॉस कर रही है किसी मैन को जो मेरे भाई रुका हुआ है, स्टीडी है, शांत है, स्टेशनरी है, या फिर यहाँ पर जो है ठीक है, या फिर मेरे भाई यहाँ पर वो एक किसी पोल को क्रॉस करे। अब सबसे पहले आपको ये बात समझना होगा कि इस केस में हमारी क्या कहानी बनती है। तो जैसे मान लीजिए कि आपके पास ये एक मेरे भाई train है और ये train मेरे भाई क्या है, ये train है पूरा का पूरा, और यहाँ पर इतने मीटर लंबे ये पोल को जो है, पोल की लंबाई दे रखी होती है, नहीं भी दे रखी होती है, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो या फिर पोल को, या फिर अगर हम बात करें तो किसी इंसान को, ये मेरे भाई जो है यहाँ पर इसको क्रॉस करेगा। किसको क्रॉस करेगा? तो किसी पोल को क्रॉस करेगा या फिर मेरे भाई किसी इंसान को, मैन को क्रॉस करेगा। तो हम इक्वेशन में क्या लिखते हैं, देखिए अगर कोई मेरे भाई train है तो इस train के पास क्या-क्या डायमेंशन हो सकते हैं। तो मेरे भाई इस train की एक लंबाई होती है, train की क्या होती है, एक लंबाई होती है जिसको हम एल टी लिखते हैं, और train जिस स्पीड से जा रहा होता है तो उसको हम एस टी लिखते हैं कि ये इसकी अपनी स्पीड है। ठीक है, अब मैं आपको इस मार्कर को एक बार के लिए पेन बना के दिखाता हूँ। ये मान लीजिए कि हमारी train है और ये चलती चली आई, चलती चली आई, चलती चली आई, और अब ये पोल को क्रॉस करना चाहती है। तो जब ये पोल को मेरे भाई क्रॉस करेगी ना, तो एकदम ऐसे, यानी पोल को क्रॉस करने का मतलब जो इसने डिस्टेंस को तय किया वो इसने अपने खुद के दूरी के बराबर की दूरी को तय किया। कभी भी अगर train किसी चीज़ को क्रॉस करती है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ इसका फ्रंट पार्ट क्रॉस करे। क्रॉस करने का मतलब होता है कि एकदम मेरे भाई लास्ट वाला पार्ट उसको क्रॉस करके निकल गया है। जैसे आप ये बात तब कहते हैं, जैसे मान लीजिए train अगर प्लेटफॉर्म पे है तो हम ये नहीं कहते कि train प्लेटफॉर्म से निकल चुकी है। हम तब कहते हैं जब train प्लेटफॉर्म से निकल चुकी है, हम तब कहते हैं जब उसका आखिरी डब्बा भी प्लेटफॉर्म को छोड़ चुका हो। जब आखिरी डब्बा छोड़ देता है तब हम कहते हैं यार train जो है वो मेरे भाई निकल गई है। ठीक है, तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर ये देखिए अभी यहाँ इसका फ्रंट पार्ट कहाँ है, तो इसका फ्रंट पार्ट यहाँ पे है। अब ये train क्रॉस करना शुरू करेगी, शुरू करेगी, शुरू करेगी और अब इसका यहाँ पर अब क्रॉस करेगी, यानी ये उतना ही दूरी तय करेगा मेरे भाई जितना इसके दूरी के बराबर होगा। तो नोट बनाकर पहला पॉइंट लिख लीजिएगा कि जब भी कोई भी train किसी भी पोल को, किसी भी खंबे को या किसी भी रुके हुए इंसान को पार करती है तो इसका मतलब वह हमारे खुद के दूरी को पार करेगी। वह किसको पार करेगी? तो खुद के दूरी को पार करेगी मेरे भाई। तो उस केस में हम क्या लिखेंगे, तो उस केस में लिखेंगे टाइम बराबर, यहाँ पर कितने टाइम में वो उसको क्रॉस करेगी, तो टाइम बराबर हो जाता है क्या, तो टाइम बराबर हो जाता है मेरे भाई डिस्टेंस अपॉन स्पीड यहाँ पे होता है। अब डिस्टेंस के जगह पे क्या लिखेंगे, तो उसने कितनी दूरी तय की, तो उसने खुद के लेंथ के बराबर की दूरी को तय किया, तो length of train divided by speed of train, length of train divided by speed of train. यानी जब भी कोई train किसी पोल को, किसी खंबे को, किसी इंसान को रुके हुए इंसान को पार करती है तो इसका मतलब दूरी के नाम पर वह खुद की दूरी को तय करती है। और स्पीड होगा तो क्या इसके पास स्पीड है, तो बोलोगे हाँ सर। क्या पोल के पास स्पीड बोलोगे तो नहीं सर। यानी जिसकी स्पीड, देखो सिंपल सी बात बताऊंगा, जिसके पास लंबाई होगी उसकी लंबाई लिख देना और जिसके पास उसका डिस्टेंस होगा मतलब स्पीड होगा वो लिख देना। इन दोनों में किसके पास मेरे भाई लेंथ है, लेंथ हाइट है इसके पास, पोल के पास हाइट होता है, लेंथ नहीं होता, तो लंबाई मात्र इसके पास है तो इसकी लंबाई लिखी। स्पीड किसके पास है, क्या train के पास है, पोल के पास है, दोनों के पास है, तो बोलोगे सर सिर्फ और सिर्फ जो है train के पास स्पीड है, तो स्पीड के नाम पे क्या लिखा, तो इसी को लिखा। ये हमारा क्या है, तो केस नंबर वन है। अब केस नंबर वन के बाद हम चलते हैं और यहाँ पर जो है दोस्त केस नंबर टू को समझते हैं कि केस नंबर टू क्या होता है। केस नंबर टू में मैंने आपको यहाँ पर ये कहा था कि जब हमारी जो train है वो हमारी क्रॉस कर रही है, और train हमारी किसको क्रॉस करेगी, तो train क्रॉसेज अ प्लेटफॉर्म, <clears throat> ठीक है, या फिर मेरे भाई किसी ब्रिज को वो क्रॉस करती है, प्लेटफॉर्म को क्रॉस करे या फिर मेरे भाई वो किसी ब्रिज को क्रॉस करती है, ठीक है। तो उस केस में कहानी क्या होती है, जैसे मान लीजिए कि ये हमारे पास एक train है, ठीक है, और ये train का जैसे हमेशा पता है इस train की एक अपनी लंबाई होती है और इस train का एक अपना स्पीड होता है। यहाँ पर दोस्त मेरे भाई क्या है, तो ये यहाँ पर एक ब्रिज पर्टिकुलरली बना हुआ है, आप समझिए इस बात को लेके, और यहाँ पर क्या करना है, तो ये ब्रिज को इसको पार करना है, ठीक है। अब ये जो ब्रिज है ना, इस ब्रिज के पास क्या होगा, क्या इस ब्रिज के पास लंबाई होगी, क्या इस ब्रिज के पास स्पीड होगा, क्या होगा? तो बोलोगे सर ब्रिज के पास स्पीड कहाँ होता है, ब्रिज तो चुपचाप शांति से जो है यहाँ पर जो है अपना रह रहा होता है, ब्रिज की तो कोई स्पीड ही नहीं होती सर। तो ये जैसे मान लीजिए हमारा ब्रिज बना हुआ है और ये ब्रिज का क्या होगा, तो ब्रिज का यानी लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म आप लिख सकते हैं कि सर यहाँ पर एल पी है। मैं प्लेटफॉर्म का नाम दे देता हूँ, ब्रिज का नाम दे देता हूँ, जो बोलना चाहें। इसके पास लंबाई होगी लेकिन इस पास स्पीड क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, ये शांति से चुपचाप वहाँ पड़ा हुआ है तो इसको पड़े रहने दीजिए। तो यहाँ जो इक्वेशन बनता है यहाँ पर, वो टाइम का इक्वेशन कैसे बनता है, तो आप बोलेंगे सर देखिए हमेशा टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। अब डिस्टेंस हमारा क्या है, क्या इसके पास डिस्टेंस है, इसके पास डिस्टेंस है, या दोनों के पास है? तो बोलेंगे सर दोनों के पास डिस्टेंस है। क्या है, दोनों के पास डिस्टेंस है। तो जब दोनों के पास डिस्टेंस है तो दोनों को लिखेंगे। अब बोलोगे सर ये मतलब हम समझ नहीं पाए कि आप दोनों के डिस्टेंस को क्यों लेने की बात कर रहे हैं, तो आप मेरे हाथ पे फोकस करिए। ये आपका train है, ये मार्कर क्या है, train है। अब ये ब्रिज के एकदम पास में है, अब ये ब्रिज पे धीरे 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 चढ़ रहा है, अब ये ब्रिज के ऊपर आ चुका है या प्लेटफॉर्म के ऊपर आ चुका है। अब ये train पूरा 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 प्लेटफॉर्म के डिस्टेंस को तय किया, तो इसके टिप पॉइंट को देखो, ये टिप पॉइंट कहाँ पर है, तो पहले ये टिप पॉइंट यहाँ पे था, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे मेरे भाई था। अब यहाँ से ये निकला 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 निकला, अभी ये प्लेटफॉर्म को पार नहीं किया है, अभी ये निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, यानी अब मेरे भाई ये प्लेटफॉर्म को पार करता है, यानी यहाँ पर जाके पार करता है, यानी इतना दूरी उसको तय करना होता है। तो जब ये यहाँ तक निकल जाता है ना, तब माना जाता है कि इस train ने प्लेटफॉर्म को पार किया है। यानी कहने का मतलब इसने कितना दूरी तय किया, तो इसने ब्रिज की दूरी को तय किया और खुद के दूरी को तय किया। तो जब कोई भी train किसी भी प्लेटफॉर्म को पार करती है तो वो दोनों लेंथ को पार करती है, अपने खुद के भी लेंथ को और अपने प्लेटफॉर्म के भी लेंथ को। तो डिस्टेंस के नाम पर जिसके पास डिस्टेंस होगा आप लिखेंगे। आसान भाषा में आपको इतना बता देता हूँ कि डिस्टेंस जिसके पास होगा उसका डिस्टेंस लिख देना और स्पीड जिसके पास होगा उसका स्पीड लिख देना। तो डिस्टेंस के नाम पर दोनों की लंबाई को लिखा जाता है, तो length of train plus length of platform लिखा जाएगा। और स्पीड जो है वो मात्र train के पास है, तो मात्र यहाँ पर एस टी लिखा जाएगा। ये आपका केस नंबर टू बन जाता है, ठीक है। ये हमारा क्या बन जाता है, तो ये हमारा एस टू बन जाता है। एक बच्चा कह रहा है सर सारे पीडीएफ का बुक कौन सा है, अनुराग कुमार सौ। तो जो हम आपको क्लासरूम शीट देते हैं वो किसी किताब की पीडीएफ नहीं होती है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके बैच के लिए बनाई गई पीडीएफ होती है, जो भी किसी भी किताब से नहीं होती है। समझ गए अनुराग भाई इस बात को लेकर यहाँ पे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर कोई स्पेशल कोई किताब नहीं बनाई जिसके मैं अलग-अलग शीट बना के आप लोगों को देता हूँ। मैं शीट बनाता हूँ और वो मैं सीधा-सीधा आपको प्रोवाइड करवाता हूँ आपके बैच के अनुसार। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर बात करते हैं तो केस नंबर थ्री क्या होता है। केस नंबर थ्री यहाँ पर यह होता है जब हमारी train जो है वो हमारी क्रॉस कर रही है, लेकिन train हमारी किसको क्रॉस कर रही है, तो when train crosses a moving object, train crosses a moving object, और वो मूविंग ऑब्जेक्ट मेरे भाई क्या हो सकता है, तो मूविंग ऑब्जेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो वो मूविंग ऑब्जेक्ट में हमारा आपका कोई इंसान भी आ सकता है, ठीक है, ठीक है, आपका कोई बस भी आ सकता है, आपका कोई कार भी आ सकता है। अभी फ़िलहाल बस मैं इतना ही बात करता हूँ, मैन भी आ सकता है, बस भी आ सकता है और कार भी आ सकता है, पहले ये समझो, फिर उसके अंदर बाद में मैं एक और केस लेके आऊँगा। तो अब यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जैसे मान लीजिए ये आपका train है, ठीक है, और ये train जो है वो किसको क्रॉस करेगी, तो या तो जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर कोई मैन को क्रॉस कर ले, या फिर मेरे भाई एक छोटू सा कार है उसको क्रॉस कर ले, या फिर मेरे भाई एक बस है उसको क्रॉस कर ले। तो किसी को भी अगर ये क्रॉस करती है तो क्या-क्या फंडामेंटल होते हैं, और ये भी डिपेंड करता है कि ये लोग किस दिशा में जा रहे हैं। इनके दो केस बनते हैं, या तो मेरे भाई ये उसी देखो जिस train देखो train अगर इधर जा रही है तो इनका स्पीड क्या हो सकता है, या तो ये सारे के सारे इधर ही जा रहे हों सेम डायरेक्शन में मेरे भाई, अगर हम बात करते हैं तो या तो सबका सेम डायरेक्शन हो, या फिर यहाँ पर कहानी ये हो सकती है कि दे आर गोइंग इन, ठीक है, या फिर हो सकता है कि they are going in opposite direction. दोनों में मेरे भाई कोई भी संभावना बन सकती है। अपोजिट डायरेक्शन का मतलब क्या, ये इधर की तरफ जाना शुरू करें, ठीक है, एकदम train इधर से आ रहा है और ये इधर से जा रहे हैं, तो दो केस बनता है। स्पेशली जब भी जिस ऑब्जेक्ट को पार करने की बात होती है, अगर उस ऑब्जेक्ट के बाद स्पीड है अगर इस ऑब्जेक्ट के पास स्पीड है तो वो या तो train से दूर जा सकता है या train के करीब में मेरे भाई आएगा। तो इसीलिए इसके दो अलग अलग इक्वेशन बनते हैं। सेम डायरेक्शन की कहानी अलग होती है, अपोजिट डायरेक्शन की कहानी अलग होती है। अब ज़रा यहाँ समझिए इस बात को लेकर यहाँ पे, ठीक है। चूंकि ये हमारे पास train है तो train के पास क्या होगा, तो train के पास खुद की लंबाई होगी और train के पास खुद की मेरे भाई स्पीड होगी। यहाँ पे क्या होगी, खुद की स्पीड होगी। और अगर हम इन लोगों की बात करते हैं, मैन है या बस है या फिर कार है, ठीक है, ये जैसे हमारा कार हो गया, ये हमारा मेरे भाई मैन हो गया, या ये हमारा बस हो गया, तो इनके पास मात्र स्पीड होती है, इनकी लंबाई नहीं होती। जैसे train आपका 300 मीटर लंबा है, ये मुश्किल से मुश्किल 4 से 5 मीटर ही होता है, तो इसकी लंबाई को कंसिडर नहीं किया जाता है। कार की लंबाई एक डेढ़ मीटर के बराबर होती है और मैन की तो हाइट होता है, लंबाई तो कुछ भी नहीं होता। समझ रहे हैं बात को लेकर। तो मैंने आपको यहाँ पर क्या कहा, तो मैंने आपको कहा कि इनके लंबाई को कंसिडर नहीं किया जाता है, मात्र इनके स्पीड को लिया जाता है। तो जैसे मान लीजिए मैं सबके स्पीड को, ये स्पीड ऑफ मैन कह लीजिए, स्पीड ऑफ बस कह लीजिए, स्पीड ऑफ कार कह लीजिए, इस तरीके से करके आप कोई भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ इक्वेशन कैसे लिखेंगे, तो सेम डायरेक्शन का एक अलग इक्वेशन बनेगा, अपोजिट का एक अलग बनेगा। सेम डायरेक्शन में जो इक्वेशन बनेगा वो क्या होगा, तो बोलेंगे सर टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन क्या होता है, स्पीड होता है। सर आपने ये बात सिखाया था कि डिस्टेंस में हम क्या करेंगे, तो डिस्टेंस में हम देखेंगे किसके पास डिस्टेंस है, तो train के पास डिस्टेंस है लेकिन इनमें से किसी के पास डिस्टेंस नहीं है। तो डिस्टेंस के जगह पर क्या करेंगे, तो सिर्फ और सिर्फ train की लंबाई को लेंगे। तो सिर्फ और सिर्फ train की लंबाई यानी क्या लेंगे, तो एल टी लेंगे मेरे भाई। और स्पीड की बात करते हैं तो स्पीड में हम यहाँ पर देखते हैं सर, स्पीड में हम यहाँ ये देखेंगे कि स्पीड किसके पास है, क्या train के पास स्पीड है या मैन के पास स्पीड है या दोनों के पास है, और अगर है तो उनका डायरेक्शन क्या है, ठीक है। यानी जिस दिशा में train चल रही है क्या उसी दिशा में इंसान चल रहा है, पता चले train भी इधर ही चल रही है और मैन भी इधर ही चल रहा है, तो सेम डायरेक्शन में है, या train इधर चलती है और हमारा मैन उधर से आ रहा होता है, अपोजिट डायरेक्शन में है। आपको भी पता है कि अगर मान लीजिए सेम डायरेक्शन में जाते हैं तो स्पीड को माइनस कर दिया जाता है और अपोजिट डायरेक्शन में आते हैं तो स्पीड को प्लस कर दिया जाता है। तो अगर ये train और अगर ये इंसान एक ही दिशा में जाएंगे, स्पीड को माइनस कर दिया जाएगा, तो train की रफ्तार में से मैन की रफ्तार को घटा दीजिए, आपका ये इक्वेशन बन जाता है। और ये कौन सा केस होता है जिसमें मेरे भाई यहाँ पर जो है वो सेम डायरेक्शन में जाए। आपको रटना कुछ भी नहीं है, बस समझना है, और मात्र इतना समझना है कि सर ने कहा था जिसके पास डिस्टेंस होगा उसका डिस्टेंस लिख देना और जिसके पास स्पीड होगा उसका स्पीड लिख देना। अब यहाँ पर आप लोग मुझे खुद बता देंगे कैसे इक्वेशन बनेगा, तो क्या बोलेंगे सर, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब ये बताइए जब कोई train किसी मैन को, कार को, बस को या इनमें से किसी को पार करे तो लेंथ हमारा किसके पास होगा, तो लेंथ के नाम पर मात्र हम train का लेंथ लेते हैं, तो ये हम क्या ले लेंगे, एल टी ले लेंगे। और स्पीड के नाम पर क्या लेंगे, तो इसके पास भी स्पीड है और इसके पास भी स्पीड है, and they are going in opposite direction, विपरीत दिशा में जा रहे हैं। एक ईस्ट की तरफ जा रहा है तो दूसरा वेस्ट की तरफ जा रहा है। समझ में आ गया बात। ये जैसे मान लीजिए ईस्ट की तरफ जा रहा है तो वो वेस्ट की तरफ आ रहा है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, स्पीड में दोनों के स्पीड को जोड़ देंगे, यानी यहाँ क्या होगा, तो speed of train plus speed of man हो जाएगा। तो ये हमारा हो गया दोस्त हमारा केस नंबर थ्री। यहाँ पे क्या हो गया, तो ये हमारा हो गया मेरे भाई केस नंबर थ्री। यहाँ पे कोई दिक्कत की बात। अब यहाँ पर बात करते हैं next case, case number four की। जब कोई train किसी दूसरे train को पार करे, जब कोई train किसी दूसरे train को मेरे भाई पास करे यहाँ पे, तो केस नंबर फोर की बात करते हैं और केस नंबर फोर को देखते हैं कि केस नंबर हमारा फोर कैसा है। अब केस नंबर फोर की बात करेंगे तो क्या होगा, व्हेन अ train, ठीक है, when a train passes another train, when a train passes another train. अब कोई train मेरे भाई जो है वो पास करेगी किसी दूसरे train को पास करेगी, तो अगर वो दूसरे train को पास करेगी मेरे भाई यहाँ पर, तो फिर से वही संभावना बनेगी। आप यहाँ देखिए, ये मेरे पास एक train है, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा, तो केस नंबर वन यहाँ पार्ट नंबर ए बनेगा मेरे भाई कि ये train उसी दिशा में चल रहे किसी धीरे दूसरे वाली train को पास करती है, या पॉइंट नंबर बी हमारा ये बनेगा कि जैसे मान लीजिए ये हमारा train है, ये हमारा क्या है, तो ये हमारी बुलेट train है जिसका वादा मोदी जी ने किया था, और ये सामने से आ रही मेरे भाई एक दूसरे train को जो है यहाँ पे इसको पास करती है, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है कि जब एक train किसी दूसरे train को पार करे, यानी ये कौन सा हो गया मेरे भाई, तो ये कंडीशन हमारा हो गया सेम डायरेक्शन का, when they are moving in same direction. और या फिर मेरे भाई दूसरा केस क्या हो गया, when they are moving in opposite direction, जब वो विपरीत दिशा में जाएँगे तो कैसे इक्वेशन बनाएँगे। अब हम सिर्फ और सिर्फ फैक्ट पर बात करते हैं कि एग्जामिनर हमें क्या दे सकता है, किसकी वैल्यू दे सकता है और क्या-क्या हो सकता है। तो आप देखो, चूंकि एक train है तो इसकी लंबाई होगी, तो यहाँ पर इसकी लंबाई एल वन और इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी एल टू, दोनों की अपनी अपनी लंबाई है। इसकी अपनी स्पीड होगी तो एस वन बोलेंगे, इसकी अपनी स्पीड होगी तो एस टू बोलेंगे। उसी तरीके से इसकी अपनी लंबाई एल वन, इसकी अपनी लंबाई एल टू, इसकी अपनी स्पीड एस वन और इसकी अपनी स्पीड क्या हो जाएगी एस टू हो जाएगी, ठीक है। अब इस वाले केस में जब वो सेम डायरेक्शन में जाते हैं, हम इक्वेशन कैसे लिखेंगे, आप लोग बड़े प्यार से खुद ही बोलेंगे सर देखिए टाइम का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा क्या होता है, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। अब डिस्टेंस में मैंने आपको ये सिखा रखा है, कुछ ना समझ में आया तो बस इतना देख लेना किसके किसके पास डिस्टेंस है। क्या इसके पास लंबाई है तो हाँ सर, क्या इसके पास लंबाई है तो हाँ सर, यानी लंबाई के नाम पर हम दोनों की लंबाई को लेंगे, इसकी लंबाई भी लेंगे और इसकी लंबाई भी लेंगे।
तो डिस्टेंस में क्या हो जाएगा, एल वन और प्लस एल टू हो जाएगा। और ऐसा हम क्यों करेंगे, तो बहुत ही सिंपल रीज़न है। जब एक train किसी दूसरे train को क्रॉस करती है तो इसका मतलब वह खुद को भी क्रॉस करेगी और दूसरे वाले को भी क्रॉस करेगी। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। मान लीजिए मेरे भाई एक train मेरी ये है और दूसरी train मेरी ये है। तो जब ये वाली train जो मेरे लेफ्ट हैंड में है, अगर ये लेफ्ट वाली train, देखिए यहाँ पर मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, अगर ये लेफ्ट वाली train इस वाले को क्रॉस करती है ना, तो पहले देखो इसके पास में आएगी। अब इसके पास आई तो अभी सिर्फ मिलन हुआ है, फिर धीरे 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 ऐसे गुजर रही है। तो ये टिप जो है, इस टिप ने कितनी दूरी को तय किया, तो ये पूरा डिस्टेंस ये तय कर रहा है, ये पूरा पूरा डिस्टेंस। तो एकदम पास में आया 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 आया, ये पूरा डिस्टेंस ये पूरा तय हो रहा है, ये पूरा दूरी मेरे भाई तय हो रहा है। और फिर उसके बाद क्या है, अब ये धीरे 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 जब तक क्रॉस नहीं करेगा ना तो नहीं होगा। यानी इसने क्या डिस्टेंस तय किया, तो ये पूरा और ये पूरा, ये पूरा डिस्टेंस तय किया। तो इसीलिए डिस्टेंस के नाम पर एल वन प्लस क्या लेते हैं, तो एल वन प्लस मेरे भाई एल टू लेते हैं। और बात करते हैं स्पीड के मैटर में, तो जब वो लोग सेम डायरेक्शन में जाएंगे स्पीड को करेंगे माइनस, स्पीड को क्या करेंगे माइनस। तो यहाँ पर पीछे वाली train इसको ओवरटेक कर रही है तो इसकी स्पीड ज़्यादा होगी, इसकी स्पीड कम होगी, तो क्या लिखोगे, S one minus S two लिखोगे। चाहो तो यहाँ मोड भी लगा सकते हो, तुम्हारी अपनी इच्छा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लंबाई को हमेशा जोड़ा जाता है, कभी भी लंबाई को घटाया नहीं जाता। एक बच्चा L one minus L two लिख रहा है, नहीं, लंबाई हमेशा जुड़ेगा। और स्पीड माइनस तब होगा जब डायरेक्शन सेम है, और स्पीड प्लस तब होगा जब डायरेक्शन अपोजिट है। अब इस वाले में देखिए एक train यहाँ से आती है और एक train यहाँ से आती है, तो वही फॉर्मूला टाइम बराबर क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब डिस्टेंस देखिए तो क्या दोनों के पास डिस्टेंस है, तो हाँ सर, यानी क्या लिखेंगे L one plus L two. और स्पीड की बात करते हैं तो क्या दोनों के पास स्पीड है, तो हाँ सर, यानी S one plus S two. Opposite direction है तो स्पीड को क्या किया हमने, जोड़ दिया, क्या किया, जोड़ दिया। तो बस यहाँ हो जाता है पूरा का पूरा आपका train खत्म। मतलब पंद्रह मिनट के अंदर में आपने पंद्रह बीस मिनट के अंदर में पूरा बढ़िया तरीके से train के सारे थ्योरी को आपने समझ लिया। अब ये क्लियर कब होगा पता है, जब इसके ऊपर आप क्वेश्चन लगाओगे, ठीक है। इसके ऊपर मेरे भाई क्या होगा, तो इसके ऊपर आप जो है क्वेश्चन लगाओगे। जैसे आप यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर वन मेरे भाई क्या कहा गया, सबसे पहला सवाल, छोटू सवाल, बढ़िया सवाल, आप जरा देखिए। तो कहा गया the time taken by a 180 metre long train running at a speed of 54 kilometre per hour to cross a man standing at the platform. हमेशा सवाल को पढ़ते वक्त आपको ये देखना है कि वो train किसको क्रॉस कर रही है।
तो वो train एक मैन को क्रॉस कर रही है, वो train एक पोल को क्रॉस कर रही है, वो ब्रिज को क्रॉस कर रही है, वो किसी दूसरे train को क्रॉस कर रही है, वो किसको क्रॉस कर रही है। अब इस सवाल में देखिए, इतना किलोमीटर की गति के चाल से चल रही 180 मीटर लंबी रेलगाड़ी द्वारा प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को पार करने में, प्लेटफॉर्म को पार करने में नहीं, अब भाई वो व्यक्ति प्लेटफॉर्म पे खड़ा हो, हवाई जहाज पे खड़ा हो, समुंदर में खड़ा हो, दरिया में खड़ा हो, कहीं भी खड़ा हो, train ने उस व्यक्ति को पार किया है, ना कि उस हवाई जहाज, उस दरिया और उस प्लेटफॉर्म को। तो train ने उस व्यक्ति को पार किया तो पार करने में कितना समय लगेगा। तो केस नंबर वन मैंने आपको क्या सिखाया था कि दुनिया में मेरे भाई जब भी यहाँ पर कोई भी train किसी भी मैन को, प्लेटफॉर्म को, दुनिया जहान में किसी भी एक फाइन ऑब्जेक्ट को मेरे भाई क्रॉस करती है, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, तो टाइम बराबर हो जाता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। और डिस्टेंस के नाम पर हम क्या लेते हैं, तो यहाँ पर जब कोई train मेरे भाई किसी मैन को मान लीजिए पार करेगा तो डिस्टेंस सिर्फ इसी के पास होगा, इसके पास कोई भी डिस्टेंस नहीं है, तो डिस्टेंस में लेंथ ऑफ train लेते हैं। और ये व्यक्ति अगर इज्जत से शांति से चुपचाप खड़ा है तो स्पीड भी दोनों में सिर्फ इसी के पास होगी, इसके पास कोई भी स्पीड नहीं होगी। यानी अगर मान लीजिए मुझे टाइम निकालना है तो टाइम बराबर length of train divided by speed of train मेरे भाई। अब अगर आप देखेंगे तो train की जो लंबाई है वो आपको किस में दे रखा है, तो train की लंबाई जो है 180 मीटर है, तो ये मीटर में दे रखा है। लेकिन स्पीड जो है वो हमारा किसमें है, तो किलोमीटर पर आवर में है। अब ये हमारा धर्म बनता है कि हम किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदले यहाँ पे। तो हम बात करेंगे तो क्या बोलेंगे, स्पीड ऑफ train हमारा कितना है, तो चौवन, और चौवन क्या kilometre per hour, kilometre per hour को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अठारह से गुना करना ज़रूरी है। अब यहाँ देखिए अगर आप कट्टम कुटाई खेलेंगे, अठारह से कितनी बार में जाएगा, तो तीन बार में, और पाँच और तीन मेरे भाई पंद्रह होता है, पंद्रह इसे कितनी बार में काटेगा, बारह बार में, तो आंसर हमारा कितना हो जाएगा, बारह सेकंड हमारा करेक्ट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन है, तो option number B for Baahubali. तो रिसेंट में अभी मैं हमारा एक क्वेश्चन पूछा गया जिसका बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोगों ने आंसर दिया, और आंसर क्या हुआ हमारे भाई, तो बारह सेकंड यहाँ पे। क्लियर है ये बात, कोई दिक्कत की। चलिए थोड़ा सा अपना तीन नंबर और पक्का करिए, दूसरे वाले सवाल का उत्तर मेरे भाई देखें यहाँ पे क्या कहा गया वो देखिए। तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही एक रेलगाड़ी एक खंबे को 24 सेकंड में पार करती है, train की लंबाई क्या होगी। फिर से, a train running at a speed of इतना crosses a pole in 24 second, what is the length of train. कई बार दोस्तों बताया मैंने आपको कि जब भी कोई भी train किसी भी यहाँ पर जो है मैन को पार करती है जो कि स्टैंडिंग पोजीशन में है, या किसी पोल को पार करती है, तो वो हमेशा खुद को पार करती है। समझ रहे हैं। अब इमेजिन करिए कि कोई हमारा एक train है और इसने किसी पोल को पार किया है, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, टाइम का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। अब ये बताइए दोनों में किसके पास डिस्टेंस होगा, किसके पास लंबाई होगी, तो बोलोगे सिर्फ train के पास लंबाई है, पोल के पास तो लंबाई के नाम पर कुछ भी नहीं है।
तो यानी यहाँ पर क्या लेंगे, तो लेंथ ऑफ train लेंगे। अब बताओ स्पीड किसके पास होगा, यहाँ पर ये दोनों के पास किसके पास स्पीड होगा? कभी पोल को भागते हुए देखा है? नहीं ना, शांति से एक जगह पे खड़ा रहता है। तो यानी स्पीड सिर्फ train के पास होगी, पोल के पास कोई भी स्पीड नहीं होगी। तो यहाँ क्या हो जाएगा, स्पीड ऑफ train हो जाएगा। अब यहाँ देखिए train की लंबाई हमारी कितनी है, तो यहाँ पर वो हमें पता करना है कि वो लंबाई कितनी थी। तो हमने कहा सर टाइम की वैल्यू हमारी कितनी दे रखी है, तो टाइम की वैल्यू हमारी 24 सेकंड, लंबाई हमारा कितना दे रखा है तो इतना, और स्पीड हमारा क्या दे रखा है तो तिरसठ। अब इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है, मुझे जो लंबाई पता करना है वो मीटर में पता करना है, मेरा जो टाइम है वो सेकंड में दिया गया है, तो मैं इसको किलोमीटर पर आवर में कैसे रहने दूं, मुझे इसको मीटर पर सेकंड में बदलना ही होगा। यानी मुझे इसको गुना करना होगा किससे, तो पाँच बटे अठारह से। किससे, तो पाँच बटे अठारह से। समझिए इस बात को, ठीक है। तो पाँच से देखो नौ से काटोगे तो दो बार में और नौ से काटोगे तो सात बार में। अब यहाँ देखो तो क्या हो जाएगा, तो ये तुम्हारा जैसे 24 हो गया, ये बराबर हो गया लेंथ ऑफ train, ठीक है। ये सात और पाँच मेरे भाई नीचे रहेंगे और ये दो हमारा ऊपर चला जाएगा, तो दो हमारा ऊपर चला जाएगा और सात और पाँच हमारे नीचे रहने वाले हैं। सात और पाँच का मतलब पैंतीस हो गया, क्योंकि बट्टे के नीचे बट्टा नहीं रह सकता, तो ऊपर दो से हमने काटा कितनी बार में, बारह बार में, बारह से मल्टीप्लाई कर लो, तो बारह से मल्टीप्लाई कर लोगे तो बारह का पाँच गुना साठ का जीरो तुम्हारा छः मन में आ गया, और बारह तीन छत्तीस और छः बयालीस। एकदम प्यार से एक एक कैलकुलेशन भी आप लोगों को समझा दे रहे हैं ताकि एकदम यूज़र फ्रेंडली आप लोगों को लगे और कहीं पर किसी भी सवाल में डाउट ना हो, और जो train पूरी दुनिया में किसी को जल्दी समझ में नहीं आता है उसको आप लोग हवा में उड़ा के फेंक दो। आइए चलिए, एक रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म पर खड़े, देखो प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को आठ सेकंड में पार करती है और दो सौ चौंसठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को बीस सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की लंबाई क्या है? यहाँ पर हमारा डबल केस दिया गया है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा मैं करके लेवल बढ़ाते चलूंगा। क्या क्वेश्चन में कहा गया, train पासेस अ मैन, पहले तो उस train ने एक व्यक्ति को पार किया है, ठीक है, and it also crosses a platform. तो यहाँ पर मैन को आठ सेकंड में पार किया, प्लेटफॉर्म को बीस सेकंड में पार किया, तो train की लंबाई क्या है? अब मैं आपको क्या कहता हूँ, मैं आपको ये कहता हूँ कि एक train ने किसी इंसान को पार किया है और उसे आठ सेकंड लगे हैं, पोल को पार किया, इंसान को पार किया, और उसने मेरे भाई किसी प्लेटफॉर्म को पार किया तो बीस सेकंड लगा। तो मैंने यहाँ पर क्या कहा, मैंने यहाँ पर कहा कि देखो कोई train मेरे भाई यहाँ पर पार करती है किसी प्लेटफॉर्म, यहाँ पर किसी मैन को, तो जब भी कोई train किसी मैन को पार करती है इसका मतलब खुद को पार कर रही है, तो खुद को पार करने में आठ सेकंड, समझना। जब भी कोई train मेरे भाई किसी मैन को पार करती है इसका मतलब खुद को, खुद को पार करने में आठ सेकंड। और जब भी कोई train मेरे भाई किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है तो इसका मतलब अपने आप को भी पार करती है और प्लेटफॉर्म को भी पार करती है। तो मैंने कहा खुद को पार करने में कितना लग गया, तो खुद को पार करने में आठ सेकंड, और दोनों को पार करने में कितना लगा, तो दोनों को पार करने में बीस सेकंड। थोड़ा लॉजिक का इस्तेमाल करिएगा।
जब कोई train किसी व्यक्ति को या किसी पोल को पार करेगी, इसका मतलब खुद को खुद को पार करने में आठ सेकंड, किसी प्लेटफॉर्म यानी खुद को और प्लेटफॉर्म को पार करने में बीस सेकंड। अगर कभी भी ये शब्द कहा जाए कि उसने किसी प्लेटफॉर्म को पार किया है, इसका मतलब हिडन है, वो खुद को भी पार कर रही है और प्लेटफॉर्म को भी। तो खुद को और प्लेटफॉर्म को कितने सेकंड में? बीस सेकंड में। तो सिर्फ और सिर्फ प्लेटफॉर्म की जो पार करने की दूरी होगी, सिर्फ और सिर्फ जितने देर में सिर्फ उसने प्लेटफॉर्म को पार किया होगा वो कितना, खुद का आठ सेकंड, टोटल बीस सेकंड, तो प्लेटफॉर्म के लिए कितना, तो बारह सेकंड। यानी हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि सर बारह सेकंड की दूरी को तय करने में, देखो यहाँ पर अब देखो बारह सेकंड उसे लगे हैं प्लेटफॉर्म को पार करने में, बारह सेकंड लगे हैं प्लेटफॉर्म को पार करने में, और बारह सेकंड में उसने कितनी दूरी हासिल की है, तो दो सौ चौंसठ मीटर। तो हम बोलेंगे सर ये दो सौ चौंसठ मीटर जो है इसको पार करने में कितना लगा, तो बारह सेकंड। तो मेरे भाई आठ सेकंड में दूरी कितनी तय की होगी ये बताओ। बारह सेकंड के लिए इतनी दूरी तय करनी पड़ती है, तो आठ सेकंड के लिए कितनी दूरी तय करनी पड़ती है, तो बोलेंगे सर देखिए चार से दो बार में, चार से तीन बार में, और तीन से मेरे भाई आठ बार में चौबीस, और आठ बार में चौबीस, अट्ठासी इंटू दो one seventy six metre. Sir answer आ गया, बात खत्म। ये लीजिए, दुनिया में इससे शॉर्ट अप्रोच हो ही नहीं सकता इस सवाल का, इतने बेहतरीन तरीके से आपने इस सवाल का आंसर दे दिया। खुद को पार करने में आठ सेकंड, दोनों को पार करने में बीस सेकंड, तो इसको पार करने में बारह सेकंड, और बारह सेकंड में यहाँ पर ये लंबाई कितना भागी, दो सौ चौंसठ मीटर। तो मैं वही कह रहा हूँ बारह सेकंड में दो सौ चौंसठ मीटर, तो आठ सेकंड में मेरे भाई कितना, आठ सेकंड में जो भी दूरी तय की गई होगी वो train की लंबाई के बराबर। तो यानी वही बात है, बारह सेकंड में इतना, एक सेकंड में इतना, तो आठ सेकंड में इतना, सिंपल कैलकुलेट कर लो। तो मैंने वही कहा, ये जो दो सौ चौंसठ मीटर है इसको पार करने में बारह सेकंड लगे, तो आठ सेकंड में कितना दूरी तय किया होगा मेरे भाई, तो 176 मीटर। मजा आया कि नहीं आया जरा ये बताओ।
यार देखो वीडियो अच्छी लगती है ना तो लाइक ज़रूर किया करो यार। आप लोगों के लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलती है, बहुत हिम्मत मिलती है और पढ़ाने की, और अच्छा करने की, और बढ़िया कंटेंट लेकर आने की, और साथ में वीडियो को हर जगह पे शेयर भी किया करो।